देश में वन नेशन वन रासन कार्ड की योजना पूरी तरह से लागू हो गई है पहले क्या आउता था कि आप जिस राज से हैं किवल आप उसी राज के अपने ही डिस्ट्रीटर से रासन ले सकते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है अब आप पूरे देश में कहीं से भी अपना रासन ले सकते हैं मतलब कि अब आपना रासन कार्ड अपने एटियम कार्ड की तरह कहीं भी यूज कर पाएंगे इस योजना में राज के सबी रासन कार्डों को मर्ज करके एक Centralized रासन कार्ड बनाया गया है तो आज की स्वीदियों हम आप को बताएंगे कि आप किस प्रकार से चेक करेंगे कि आपका रासन कार्ड One Nation One रासन में सम्मिलित हुआ है या नहीं इसके साथ हैं हम आपको बताएंगे कि आपको किस प्रकार से चेक कर पाएंगे कि आपको कितना रासन दिया जाता है और आपके परिवार के कितने सरस्यों को समिर्ट किया गया है और सरकार द्वारा आपको कितना रासन दिया जाता है और आपको भी कितना रासन मिलना बाकी है यह सारी जानकारे आज किस वीडियो में चिक करना हम आपको बताएंगे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से उमंग अप्लिकेशन को इंस्टाल कर लेना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं जबाया सरकार दोरा चलाई गाई एस एप्लिकेशन के माध्यम से आफ काफी सारी सर्विसेस, हमलाफ ले सकते हैं वीडियो के लाश में आपको बताऊंगा कि आप बिना अप्लिकेशन के भी किस प्रकार से अपना वन निशन वन रासन कार्ट चेक कर सकते हैं अप्लिकेशन इंस्टाल हो जाने के बाद आपको इसे ओपन करना है यहां से आपको अपने लेंग्वेश चूज करके आई अगरी पर क्लिक करके निश्ट कर देना है उसके बाद आपके सामने ऐसा डैसबोड आएगा अगर आप पहले से उमंग रप्रिकेशन यूज करते हैं तो आपको लॉगिन कर देना है नहीं तो आपको रइस्टर पर क्लिक करके अपना एकाउंट क्रियेट करना है यहां पर आपको अपना मौल नंबर इंटरगर के रइस्टर पर क्लिक कर देना है और आपके मौल पर एक OTP आएगी जिसको आपको यहां पर लिख देना है उसके बाद निक्ष कर देना है निक्ष करने के बाद आपका एकाउंट क्रियेट हो जाएगा और आपके सामने वन नेशन वन रासन का एक बैनर दिखेगा यहां से आप अपने रासन काट की डिटेल्स और पिछले च्छे महिनी में की गई ट्रांजिक्शन और आपको भी कितना रासन मिलेगा यानि कि आपका कितना रासन बाकी है यह सब चिक कर पाएंगे अगर आपको यह बैनर नहीं दिख रहा है तो आपको नीचे All Services पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहां पर सर्च करना होगा रासन और आपके सामने One Nation One रासन डीवीटी टेग लगा हुआ आ जायेगा जिस पर आपको क्लिक कर देना है आप डिरेक्ट बैनर से भी स्पीश पर आ सकते हैं उसके बाद आपको वीव रासन कार्ड डीटेश पर क्लिक कर देना है और वीजट सर्फ पर क्लिक करके अपना डिश्ट्र रासन कार्ड नमबर यहां पर लिख देना है जो आसानी से आपके राशन कार्ड पर मिल जाएगा अगर आपको अपना डिश्ट्र राशन कार्ड नमबर नहीं पता है तो आपको अपने इस्टेट की राशन कार्ड की साइट पर जाना है और उसके बाद आपके सामने आपकी पूरी family के details आ जाएगी सबसे उपर आपको state और district सो होगा कि ये रासन काड किस state का है और उसके बाद जितने भी लोगों का आधार काड इस रासन काड से link है आधार इस सीडिट के नीचे yes लिखा मिल जाएगा आपको अपने रासन काड के 6 महिने के purchase list निकालने के लिए बैक आजाना है और यहाँ पर second option पर view पर click कर जाना है यहाँ से build service पर click करके वापस आपको अपना रासन काड नमबर लिख कर चिक details पर click कर जाना है उसके बाद आपके सामने पूरे 6 महिने की purchasing list आ जाएगी यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपको किसी महिने में केवल गी हूँ और किसी महिने में केवल चावल का सो हो रहा है यहाँ से रासन किसने receive किया है उसका नाम भी आपको मिल जाएगा तो आप यहाँ से पूरे list देख सकते हैं आपको अपना बचा हुआ रासन यानि Community Balance चेक करने के लिए वापस से Back आजाना है Back आने के बाद आपको Third Option चेक Community Balance पर क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपना रासन का नंबर लिग देना है Month Automate इसके बाद चेक डिटल्स पर क्लिक कर देना है उसके बाद इसकी पूरी डिटल्स आपके सामने आ जाएगी यहाँ से भी आप अपनी पूरी डिटल्स चेक कर सकते है यहाँ से आपको सभी Members का एक यूनिक ID नंबर मिल जाएगा और यहां से आपने टांजिक्षन भी देख सकते हैं कि कितना टांजिक्षन अभी होना बाकी है तो चलिए अब मैं आपको बिना अप्लिकेशन डाउनोड की बदा देता हूं कि आपको किस प्रकार से वन नेशन वन लासन कार्ट चेक करना है तो आलाइन चेक करने के लिए सबसे पहले आपको पने फोन या लैप्टाप के ब्रावजर ओपिन कर लेना है और आपको सर्च करना होगा उमंग और आपको वेब उमंग की ओफिस्टल साइट पर आ जाना है और स्टेम वही प्रोसेस आप यहां से भी कर सकते हैं यहां से भी आपको GoTo Service पर क्लिक कर देना है और आपका एकाउंट अगर बन गया है तो आपको लॉगईन पर क्लिक कर देना है यहां से एगर आपने अपना यम्पीन से नहीं तो OTP से लॉगईन कर सकते हैं OTP से login करने के लिए यहाँ पर आपको अपना mall number इंटर कर जाना है और नीचे get OTP पर क्लिक करके यहाँ पर आपको अपना OTP लिख देना है और capture डावकर आपको login कर लेना है उसके बाद आपसे यमपिन सेट करने के लिए बोला जाएगा तो यहाँ से आप अपना यमपिन सेट सरकार दोरा चला जाती है इस application से आप काफी सारी सिवाओं जैसे pen card, आधार card, certificate download और अन्य सभी सिवाओं का लाव ले सकते हैं तो इस application को जरूर यूज़ करें तो आज किस वीडियो में इतना ही अगर आप को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और मिलते हैं वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद